है कि मैं दूस्तों आगके में मिलने जा रहे हीं ही उता है हम चटाघ को इतनीज़ी नियों कि पRah라 और चेल 스ंप यह लिए यह मसाला यह मैंने इसकी लिए यह दो चमद राई लियो दोचम ख्यों में जिर लिए हिए दो निंबू यह लिए दो चमस मेत्य लिए है दो चमस भन्याज दो चमस मेने जीरा लिए दो निंबू का प्रक्षी एक पर एक चमस मेरे हैं सफेद नमक लिए और दो चमस मैने सौंफ लिए यह आदा विलो मेरच लिए मैंने हरी कटी यह फ्लेम को मैंने ओन कर दिया है इसमें मैंने सौफ डाल दिये राई डाल दिये और मेथी डाल दिये और यह जीरा डाल दिये इनको हलका भूल लेती हूं कि देखो निर्मीद की और सौफ यह लग गई है यह बुर्म लेई है अलका ब्राउन हो चुका है इन सब को मैंने दरदरा पीछ लिए दो चमच मैंने तेल चड़ा दिया है यह चुटके बर मैंने इंग डाल दिये इसमें इसमें बल्दी एड़ करके इसको फ्राई कर लेती हूं इसमें प्राई हो रही है कोई दी हरी सब्दी हो तलने से पहले है उसमें थोड़ी सी हल्दी डालगा वो बहुत हरी और चटक नजर आएगी में यह मेती और सौंफ और राई का मसाला एड़ कर देती हूं और यह धन्या एड़ कर देती हूं और एक चमच लाए कर लेती हूं पेशे यह हरी मिचे एक दिब्बे में डालके रख दो एक मेने तक खराब नहीं होगी यह मेरे दो निम्गारस रेता यह रख दो निम्गारस निक्सिन आएटी कि यह दकल लगा कि मैं इसको दो मिनिट के लिए पखने के लिए रख देती हूं मिर्चे बनके तयार हो गई है देखे कितनी हरी और चटक बनी है आप इस तरह से बनाएंगे तो मिर्ची बहुत ही साधिस्ट बलेगी कि मिर्ची किती स्वादिस्ट और टेश्टी लग रहे हैं आप भी बनाईए और मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आए आप मिर्ची बनाकर जरूर ट्राइब करिए मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कर पिया कमेंट करके बताए कि यह मिर्ची कैसी बनी है थैंक्यू